Hello friends, welcome back to my channel the taste of India. Friends, आज हम बनाने जा रहे हैं matar ki kachori. अगर एक बार आपने इसे बनाया तो बार बार बनाने का मन करेगा, इतनी टेस्टी बनती है और इसे बनाना तो इतना आसान है कि मानो बच्चों का खेल हो। तो चलिए फिर सुपर टेस्टी matar ki kachori बना लेते हैं। इसे बनाने के लिए बाउल के अंदर मैंने एक कप मैदा डाला है और उसमें फिर आधा छोटा चम्मच नमक डाला है, दो पिंच मीठा सोडा डाला है, खाने का मीठा सोडा होता है बस वही डाला है, और एक छोटा चम्मच मैंने अजवाइन को अच्छे से हाथ से इस तरह क्रश करके डाला है। मोयन के लिए मैंने ऑयल डाला है, तो लगभग मैंने तीन छोटे चम्मच ऑयल डाला है। अच्छे से इसे मिक्स कर लेना है। मोयन हमें अच्छे से डालना है ताकि हमारी जो कचौरी है फूली फूली और सॉफ्ट बने। तो इसे चेक करने के लिए इस तरह मुट्ठी में आटे को बांध के देखिएगा, अगर इस तरह लड्डू बन रहा है तो परफेक्ट मोयन है, वरना आप इसमें और डालिएगा। गुनगुना पानी डालते हुए मैंने डो तैयार कर लिया है, तो हमें सॉफ्ट डो लगा लेना है। ढक्कन लगा के मैंने इसे साइड में रख दिया है दस मिनट के लिए। डो हमारा तैयार है। अब हम फिलिंग बना लेते हैं। तो इसके लिए मिक्सर जार के अंदर मैंने एक बाउल भर के फ्रेश मटर डाले हैं। उसी के साथ मैंने हरा धनिया डाला है। हरा धनिया ज़रूर डालिएगा, इससे बहुत अच्छा टेस्ट आएगा। अदरक का थोड़ा सा टुकड़ा डाला है और लहसुन की कलियाँ डाली है और हरी मिर्च डाली है दो, और इसमें मैंने डाली है थोड़ी सी सौंफ, थोड़ा सा जीरा, आधा आधा छोटा चम्मच दोनों डाले हैं। थोड़ा सा डाला है नमक, नमक टेस्ट के अकॉर्डिंग ही रखिएगा। थोड़ा सा पानी डाल के अच्छे से इसे पीस के मैंने साइड में रख दिया है। फिर पैन के अंदर मैंने आधा छोटा चम्मच ऑयल डाला है और दो छोटे चम्मच सौंफ डाली है। सौंफ मुझे ज़्यादा पसंद है तो इसलिए मैंने थोड़ी ज़्यादा डाल दी है। और थोड़ा सा जीरा डाला है, अच्छे से इसे भून लिया है। फिर जो मटर हमने पीस के रखे थे वो इसके अंदर डाल देने हैं। तो गैस की फ्लेम इस जगह हमें बिल्कुल लो रखनी है ताकि जो हमारे मटर है अच्छे से पके और जले नहीं। इसमें मसाले डालेंगे तो लाल मिर्च पाउडर आधा छोटा चम्मच, थोड़ा सा शगुन के लिए मैंने इसमें हल्दी डाली है। हल्दी मुझे पसंद नहीं है इसमें तो मैंने थोड़ी सी डाली है। और फिर थोड़ा सा धनिया पाउडर, थोड़ा सा अमचूर पाउडर, थोड़ा सा डाला है काला नमक, थोड़ा सा डाला है जलजीरा पाउडर, थोड़ा सा डाला है चाट मसाला। सभी थोड़े थोड़े डाल दिए हैं, मतलब आधे छोटे चम्मच सभी डाले हैं। सभी को अच्छे से मैंने इसके साथ मिक्स कर लिया है और आधे मिनट तक मैंने पका लिया है। गैस की फ्लेम की है ऑफ और इसे ठंडा होने के लिए रख दिया है। ठंडा होने के बाद मैंने इसमें काजू और किशमिश डाले हैं। इसमें ड्राई फ्रूट डालने से कचौरी में जान आ जाएगी, बहुत टेस्टी बनेगी, तो आप ज़रूर डालिएगा अगर आपके पास हो तो। अच्छे से मिक्स करके इस तरह से हाथ में बांधते हुए लड्डू बना लेना। छोटी छोटी गोलियां बना के हमें रख लेनी है ताकि हम कचौरी के अंदर फिलिंग डालें तो आसानी हो। अच्छे से मैंने सारी गोलियां बना के रख दी है। अब डो को भी देख लेते हैं, वो भी अच्छे से तैयार हो चुका है। तो डो हमारा तैयार है। इस तरह से एक बार मैंने हाथ से अच्छे से फिर से मसल के इसे तैयार कर लिया है। फिर इस तरह से मैंने चकले पे इसे रोल कर लिया है। अच्छे से छोटी छोटी लोइयाँ तोड़ ली है ताकि हम एक बार में ही तोड़ के इसे तैयार कर लें और कचौरी बनाने में हमारी आसानी हो। तो सारी मैंने एक बार तोड़ के साइड में रख दी है। इस तरह से गोल बनाते हुए मैंने हाथ से बनाई है, आप चाहे तो चकले और बेलन दोनों की सहायता से बना सकते हैं। तो हाथ से इस तरह से एक लोई को हमें फैला लेना है और जो गोलियाँ बना के रखी बीच में रखनी है और इस तरह से हमें इसे अंदर डालते हुए गोल बना लेना है, ताकि इस तरह से बॉल बना के कचौरी के अंदर इस मसाले को डालने से क्या मसाला बाहर नहीं निकलता है और आसानी से कचौड़ी बन जाती है। तो इस तरह से घुमाते हुए हमें अच्छे से इसे बंद करना है ताकि जब हम इसे फ्राई करें तो ये मसाला बाहर ना आए और हथेली से इस तरह दबाना है ताकि जो मसाला है कचौरी के अंदर अच्छे से सेट हो जाए और ये हमारी जो कचौरी है परफेक्ट बने और फटे नहीं। तो इसी तरह से मैंने सारी बनाई है और चकले और बेलन की सहायता से आप इस तरह से बना सकते हैं। थोड़ा अच्छे से इसे बेल लीजिए और फिर जो गोलियाँ बना के रखी है बीच में डालिए और इस पर थोड़ा सा चाहे तो आप पानी की सहायता से इसे बंद कर सकते हैं ताकि अगर आपको लगे ये फट सकती है। पानी को किनारियों पे इस तरह से लगाते हुए इसे अंदर डालते हुए बंद कीजिए तो अच्छे से चिपक भी जाएगी और बाहर भी नहीं निकलेगी। तो मैंने तो बिना पानी के ही बनाई है, वैसे भी परफेक्ट बन जाती है। तो आप दोनों तरीके से बना सकते हैं। इस तरह अच्छे से इसे बंद कीजिएगा ताकि मसाला बाहर ना निकले और हथेली से दबाते हुए अच्छे से इसे गोल बना लीजिएगा। तो हमारी सारी कचौरियाँ बनके तैयार है। अब कर लेते हैं इन्हें फ्राई। एक बार में ही बना के रख लीजिएगा। फिर मैंने थोड़ा सा इसमें मैदा डाल के देखा है, डो का जो हमारा मैदा था वही डाल के देखा है तो अच्छे से ऑयल गर्म हो चुका है। पहले मैं एक कचौरी फ्राई करके देखूँगी, आप भी एक ही कचौरी फ्राई कीजिएगा और ऑयल को ज़्यादा गर्म नहीं रखना है, लो टू मीडियम पे ही हमें इसे अच्छे से फ्राई करना है। तो कचौरी डालने के बाद इस तरह से थोड़ा सा ऑयल को करछी की सहायता से इस तरह से हिलाते रहना है ताकि हमारी जो कचौरी है फूल के अपने आप ही ऊपर आ जाएगी। तो अच्छे से मैंने हिलाते हुए इसे गोल्डन फ्राई होने तक अच्छे से फ्राई किया है। इस तरह से इसके ऊपर ऑयल डालना है, अच्छे से इसे नहलाना है ऑयल से। तो मैंने गोल्डन होने तक फ्राई कर लिया है। तो देखिए हमारी परफेक्ट कचौरी बन चुकी है और बहुत ही अच्छे तरीके से फूली है। देखिए फ्रेंड्स, बहुत ही क्रिस्पी बनी है, आप इसकी आवाज़ अच्छे से सुन सकते हैं। तो मैंने सारी कचौरी इसी तरह से फ्राई की है। तो मैंने दो दो एक साथ फ्राई की है अच्छे से गोल्डन होने तक। ज़्यादा आँच हमें नहीं रखनी है, गरम तेल में हमें ज़्यादा नहीं डालना है, वरना बाहर से तो सिक जाएगी और अंदर से ये रह जाएगी कच्ची। तो इस बात का आप ज़रूर ध्यान रखिएगा। सारी कचौरियाँ हमारी फ्राई होके तैयार है। अब भाई रहा नहीं जा रहा, अब प्लेटिंग कर लेते हैं। तो मैंने इसके साथ रखी है मीठी चटनी। मीठी चटनी मैंने इमली की बनाई है, आप चाहे तो हरी चटनी या पुदीने की चटनी जो आपको पसंद हो आप वो रख सकते हैं। तो अच्छे से हमारी कचौरियाँ तैयार है। देखिए मैंने एक तोड़ के भी दिखाई है, तो सारा मसाला अच्छे से इसके अंदर फैला हुआ है, अंदर से भी परफेक्ट पकी है। तो अब मैं तो इसका आनंद ले लेती हूँ, आप भी बनाइए और आप भी matar ki kachori का आनंद लीजिए। और चैनल पे नए हैं तो चैनल को लाइक शेयर एंड सब्सक्राइब करना ना भूलें। Thank you so much friends. सभी कचौरी को मैंने फ्राई किया।